नमस्कार, मैं दॉक्टर पंकचपाल, कंसर्टेंट नुक्लियर मेडिसिन एंड पेट सीटी, कैलाश ओमेगा कैंसर सेंटर, कैलाश हॉस्पिटल दहरादून में पेट स्कैन मतलब पॉजिटरोन इमिशन टोमोग्रफी हम बात करेंगे पेट स्कैन की, क्या है ये पेट सीटी स्कैन, पेट सीटी स्कैन कैंसर के मरीजों में की जाने वाली एक प्रकार की जाँच है जैसा कि हम देख रहे हैं, आजकल कैंसर एक बहुत ही common बिमारी होती जा रही है, लोग तरह-तरह के कैंसर से पीडित हैं, जैसे की head and neck कैंसर, isofagial कैंसर, जिसे खाने की नली का कैंसर भी कहा जाता है, lung कैंसर, फेफडो का कैंसर, breast कैंसर, इस्तन का कैंसर, multiple myeloma, lymphoma, gastric कैंसर, जो की stomach का कैंसर होता है, colon कैंसर, जो की आतों का कैंसर है, rectal कैंसर, anal कैंसर, testicular कैंसर, prostate कैंसर, गदूद का कैंसर कहते हैं उसे, cervical कैंसर, जिसे बच्चे दानी के मुह का कैंसर भी कहा जाता है, ovarian कैंसर इत्यादी, आएए देखते हैं हमारी केलाश omega cancer center की pet city की machine, pet city का उपयोग जादतर cancer की जाच के लिए किया जाता है, यहाँ पर हमारे पास latest advanced technology, GE Discovery IQ2 pet city की machine है, इस जाच में हम एक थोड़े से amount में radioactive tracer या dye का इस्तमाल करते हैं, जिसे FDG कहते हैं, यह एक परकार का glucose molecule ही है, इससे किसी भी परकार से body के किसी भी हिस्से को नुकसान या बुरा प्रभाव नहीं पड़ता, यह FDG radio tracer जो आपको injection के द्वारा दिया जाता है, वो 4-6 घंटे में खुद ही खत्म हो जाता है, PET CT में हम PET images और CT images दोनों का fusion करते हैं और accurate diagnosis बनाते हैं, इसे cancer के निदान और सही पहचान के लिए किया जाता है, एवम इसके अन्य भी उप्योग हैं, जैसे कि neurology में हम dementia epilepsy की जाच के लिए भी इस्तमाल कर सकते हैं, cancer के treatment में PET scan की जाच करना बहुत ही आवश्यक हो गया है, cancer की पहचान, initial diagnosis, cancer की अवस्था, staging, इस शुरुवाती scan के basis पर treatment decide किया जाता है, कि surgery होगी, chemotherapy दी जाएगी, radiation दी जाएगी, या combination में treatment दिया जाएगा, फिर जब patient को treatment मिल गया, उसके बाद assess करना होता है, कि जो treatment मिला है, surgery, chemotherapy या रेडियो थेरपी उसका कितना effect आया है, अब patient अगर बिल्कुल ठीक हो गया है, तब हम 6 महिना या 1 साल के बाद उसका समय समय पर PET scan करते हैं, फॉलो अप के लिए, ये देखने के लिए कि कहीं बीमारी वापिस तो नहीं आई, और अगर वापिस आ रही है, तो समय रहते बीमारी पकड़ी जा सके और उसका इलाज कर सकें, जैसा कि आपने अभी PET CT scan की मशीन के बारे में जाना, कि कैसे वो विभिन प्रकार के कैंसरों का पता लगाने में मदद करती है, यहां कैलाज ओमेगा कैंसर सेंटर कैलाज होस्पिटल दहरादून में PET scan की सुविधा उपलब्ध है, जिसके लिए आप नीचे दिये हुए नंबर पर संपर कर सकते हैं, थैंक यू